दोस्तों न्यूरालिंक को अब थोड़ी सी सक्सेस मिल चुकी है। उन्होंने दुनिया के पहले ह्यूमन पेशेंट को न्यूरालिंक चिप तो इम्प्लांट कर दी थी, जिसके बाद में उसकी रिकवरी को देख रहे थे। अब वो फुल्ली रिकवर्ड हो चुका है और वो पैरालाइज पेशेंट अब माउस को मूव कर पा रहा है अपने दिमाग से। सिर्फ वो सोचता है और वो माउस को उस तरफ में मूव कर देता है। फिलहाल के लिए इनको चाहिए कि माउस हिलाए भी वो और इसी के साथ साथ वो क्लिक बटन भी दबा पाए और इसी के साथ साथ उनको कीबोर्ड भी कंट्रोल करवाना है इस पेशेंट के साथ में। और अभी कोई ऐसा इलनेस वाला साइड इफेक्ट दिख नहीं रहा है इस चिप की वजह से, तो अभी तक मामला सब कुछ जैसे चलना था वैसे ही चल रहा है न्यूरालिंक के लिए। दोस्तों जब भी हमारा फ़ोन पानी के अंदर गिर जाता है और उसके बाद में हमें लगता है भैया ये तो भीग गया, इसको सुखा देते हैं, भैया कपड़े वपड़े सुखाने की कोशिश करते हैं, अंदर पानी चला गया, तो उसके लिए हम टेक्निक यूज़ कर देते हैं कि भैया राइस बैग यूज़ कर लेते हैं, उसके अंदर अपना फ़ोन रख लेते हैं और इंतज़ार करते हैं दो तीन दिन का कि भैया फ़ोन सूख जाएगा। लेकिन एप्पल ने मना कर दिया है कि भैया आईफोन के साथ में इस तरीके की टेक्निक अप्लाई मत करना कि आप सोचो कि भैया ये राइस सारा का सारा आपका अंदर का वाटर एब्जॉर्ब कर लेगा, लेकिन उसके जो छोटे छोटे पार्टिकल होंगे वो आपके फ़ोन को डैमेज कर सकते हैं अगर आप राइस बैग के अंदर अपना फ़ोन डाल देते हो तो ऐसा भी हो सकता है। और ऊपर से अगर आप भैया ब्लो ड्रायर का यूज़ करते हो, उसकी हीट का यूज़ करते हो, तब तो आप समझो कि आपका फ़ोन फूक सकता है, जिसके बाद में आप हमारे पास आओगे तो भैया देखो वाटर डैमेज की वारंटी तो पहले भी नहीं होती थी, अब भी नहीं होती है, तो वो दिक्कत है। तो उसकी वजह से आप ऐसा ना करो कि और भी डैमेज कर लो अपना फ़ोन। एटलीस्ट आपका फ़ोन खोल के सुखाया जा सकता है किसी एक्सपर्ट द्वारा, लेकिन आप खुद से ही बाहर से हीट डालोगे तो वो जो वाटर वेपर है वो भाप बन के निकलेंगे कहाँ, वो रहेंगे तो अंदर ही। तो इसकी वजह से इस तरीके की टेक्निक को यूज़ मत करो, इससे आप अपने फ़ोन को हीट डैमेज भी कर सकते हो। और धूप में रखने का तो सोचना भी मत, उससे तो और ज़्यादा डैमेज हो जाएगा। तो एप्पल ने ये कुछ वार्निंग दी है कि ये चीज़ें मत करना। दोस्तों अभी रिसेंटली इंडिया के अंदर एक स्टडी हुई है जिसके अंदर ये पाया गया है कि इंडिया के अंदर कितनी ज़्यादा स्पैम कॉल होती है। करीबन 90% लोग जिनके पास में भी मोबाइल है, मोबाइल नंबर है, उनको स्पैम कॉल आती है। ये स्टडी लोकल सर्कल्स ने करी है, जिन्होंने बताया है कि यहाँ पर सबसे ज़्यादा स्पैम कॉल फाइनेंशियल सर्विसेज वाली कंपनियाँ करती हैं, उसके बाद में रियल एस्टेट की कंपनियाँ करती हैं। लेकिन अगर कंपनी का नाम लिया जाए जो सबसे ज़्यादा स्पैम कॉल करती है वो है बजाज फाइनेंस, नंबर वन पे। दूसरे नंबर पर आता है HDFC, इसके बाद में ICICI बैंक, फिर कोटक महिंद्रा, इसी के साथ में दूसरे बैंक भी आ जाते हैं। तो 90% इंडियंस के पास में स्पैम कॉल आती हैं, लेकिन उसमें से 60% लोग ऐसे हैं जिनको डेली की तीन स्पैम कॉल आती है। और अगर मैं अपना मोबाइल देखूं तो भाई आज की तीन का कोटा हो चुका है पूरा। और इसी के पता नहीं रात को कोई करने लग जाए तो बात अलग है, लेकिन हमारे पास में स्पैम कॉल आती कहाँ से भाई? हमने तो अपना नंबर किसी से शेयर नहीं किया। लेकिन अभी आप जो शॉपिंग करके आ रहे हो किसी मॉल के अंदर या फिर किसी ग्रोसरी स्टोर के अंदर, जहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर भी दे के आते हो, क्योंकि सामने वाला जो बंदा काउंटर पे बैठा है वो कहता है सर आपका मोबाइल नंबर क्या है, वो मोबाइल नंबर आपसे मांगता क्यों है? क्यों? जिसके पास में मोबाइल नंबर नहीं है, मोबाइल ही यूज़ नहीं करता, क्या उसको नहीं मिलेगा वो जो भी वो बाय कर रहा है? नहीं। आपको अगर मना करना है आप मना कर सकते हो, मैं तो सिंपली मना करता हूँ, लेकिन फिर भी मेरे पास में इतनी ज़्यादा स्पैम कॉल आती रहती है, जिसकी वजह से भाई कम से कम नहीं तो सौ नंबर तो ब्लॉक हो चुके होंगे अब तक। दोस्तों सचिन तेंदुलकर की एक वीडियो काफी ज्यादा वायरल हुई थी जिसके अंदर वो बैटिंग ऐप को प्रमोट कर रहे थे, जो कि डीप फेक से बनाई गई थी, जो कि साफ साफ देखने पर पता लग जाता है। अब इसी तरीके की एक वीडियो विराट कोहली की भी वायरल हो रही है जिसके अंदर वो बैटिंग ऐप को प्रमोट कर रहे हैं, वो भी डीप फेक से ही बनाई गई है और देख के पता लग जाता है कि भैया ये वीडियो नकली है, इसके अंदर डीप फेक का यूज़ किया गया है, लेकिन उसके अंदर वॉइस क्लोनिंग भी की गई है जिसकी वजह से इतनी ज़्यादा रियलिस्टिक लग रही है आजकल लोगों को कि भैया ये तो विराट कोहली कह रहा है तो चलो इस ऐप को डाउनलोड कर लेते हैं और पैसे बनाते हैं, क्योंकि इसके अंदर कहा जा रहा है कि भैया आपके पैसे तीन गुना हो जाएंगे, चार गुना हो जाएंगे, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, इस तरीके की बातें की जाती है, लेकिन कुछ भी नहीं होता। ये सभी एप्लीकेशन आपका पैसा डुबा देंगी, तो इस तरीके के चक्कर में मत पड़ना। चाहे कोई पॉपुलर पर्सनैलिटी आपको कह दे कि भैया इस पर ये खेल लो, उस पर वो खेल लो, क्योंकि आपने देखा होगा रियल में कई सारे सेलिब्रिटी ने अब ऐसा भी किया है जिनको आपने आज तक नहीं देखा होगा, लेकिन हाँ वो किसी रमी ऐप को, पमी ऐप को, इस तरीके की ऐप्स को प्रमोट कर रहे होते हैं कि भैया खेल लो पैसा बन जाएगा। लेकिन अब ये जो देखने को मिल रहा है वो एक्चुअली में डीप फेक से ही बनाई गई है, उसके अंदर तो कोई मतलब ही नहीं होता, क्योंकि ये ऑलरेडी इतना ज़्यादा कमा लेते हैं कि इनको ज़रूरत नहीं है ये सब करने की। दोस्तों north korea की दोस्ती अब रशिया के साथ में इतनी ज़्यादा पक्की हो चुकी है, क्योंकि आपने देखा होगा भैया वो किम जोंग उन गया था north korea, जहाँ पर सारी चीज़ें देखी थी, ऊपर से इन्होंने थोड़ा सपोर्ट भी किया है रशिया को एमुनेशन वगैरह दे के, जो भी इनका युद्ध चल रहा है यूक्रेन के साथ में। अब पुतिन ने खुद से एक लग्जूरियस कार दी है जो कि लेमोजीन है north korea के supreme leader Kim Jong Un को। इसी के साथ साथ उसके साथ में एक्स्ट्रा पेट्रोल भी दिया है कि भाई ये भी लो आप चलाओ गाड़ी जितनी चलानी है। जबकि यूएन ने बैन कर रखा है कि कोई भी लग्जूरियस गुड एक्सपोर्ट नहीं किया जाएगा north korea को, लेकिन पुतिन को कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि भैया तुमने तो वैसे ही मेरा अरेस्ट वारंट निकाल रखा है तो मैं क्यों परवाह करूं। दोस्तों नॉर्मली पैसेंजर फ्लाइट की जो स्पीड होती है वो करीबन 800 से 900 किलोमीटर पर आवर की होती है, लेकिन Virgin Atlantic plane United Airlines के पैसेंजर फ्लाइट की स्पीड भैया 1300 किलोमीटर पर आवर की चली गई और ये जो 300-400 किलोमीटर पर आवर का फ़र्क था वो काफ़ी ज़्यादा था इनके लिए, क्योंकि हुआ क्या कि पैंतीस हज़ार फीट की ऊंचाई पर जिस एल्टीट्यूड पे उतनी ज़्यादा हवा नहीं होती, एनवायरनमेंट का इम्पैक्ट उतना ज़्यादा वहाँ पर पड़ता नहीं, इसी वजह से वो थोड़ा सा एयर ड्रैग कम करने के लिए उस ऊंचाई पर उड़ते हैं। लेकिन 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड वहाँ पर भी इनको देखने को मिल गई, जिसकी वजह से वॉशिंगटन डीसी से उड़ी फ्लाइट लंदन 45 मिनट पहले ही लैंड की गई। पैसेंजर भी हैरान हो गए, वाह इतनी जल्दी पहुंचा दिया। और उसी के साथ साथ दूसरी फ्लाइटें भी 20-25 मिनट पहले ही पहुंच रही थी इस स्ट्रॉन्ग विंड की वजह से। और ऐसी हवा की स्पीड उस एल्टीट्यूड पे बहुत ही कम देखने को मिलती है, जो कि दशकों के बाद देखने को मिली है एयरलाइंस को। और नीचे होते तो पता नहीं कितनी स्पीड चल रही थी, जिसकी वजह से उन्होंने कहा चलो सह लेंगे थोड़ा।